अधिया प्रेंड्स जैशे कृष्णा मैं हूं उम्हा और आपका स्वागत है मेरी किचन में आज हम बनाने जा रहे हैं पेपर पनीर पराथा इसकी हम स्टफिंग पनीर से करेंगे पचलिए रेसिपी शुरू करते हैं पेपर पनीर पराथा बनाने के लिए 100-200 ग्राम पनीर जिसे मैंने ग्रेट कर ले लिया है धनिया पती जिसे मैंने बारी काट लिया है औरinars लिक्ति सूख्य मसाले दिख लेते हैं जीरा, अजवाइन, काली मिर्ची, रेड चिली फ्लेक्स, जीरा पाउडर, चाट मसाला पाउडर, जीरा और काला नमक, और थोड़ा सा हम नमक भी ले ले लेंगे, अब हम चलते हैं इसकी स्टफिंग बनाने की तरफ, स्टफिंग बनाने के लिएक मिक्सिंग बोल में पनीर इसमें ग्रीन चिली मिला देंगे अपनी दो बारी काटीव condemn्त हरी मिर्ची मिला देंगे प्यास ड Ur commune साइज के बारी काट मिला देंगे और धनिया पत्ति मिला देंगे इसमें अपना आधा चमिक जीरा आधा चमिक अजवाइन एक चमिक और पाउडर Lagya जीरे पाउडर आ वाइट नमक मिक्स कर देंगे सारी चीज़ों का अच्छे से मिक्स करके हमारी फिलिंग बिल्कुल तयार हो गई है स्टफिंग पनीर की स्टफिंग हमारी तयार है तो चलते परांठे बनाने की तरफ यहां पर मैंने डो जो है वह पहले से रेडी करके रखा हुआ है जैसे कि अब अपने हिसाब से बड़ी चोटी जैसे भी ब morb सकते हैं सेम इसी साइस की एक रोटी हम और भेलें गये कि जैसे रोटी हम पहले साइस की सवी बनाई कि अश्क आइज कहँरें इसक्षासी साइज की विद्बना हैं और आप जो दूसरी रोटी बनाहिए इस में हम अप फिलिंग को लगा लें अच्छे से चारो तरफ कहीं भी खाली जगा नहीं रहनी चाहिए अच्छे सेब गट हैं अज दूसरी रोटी है अब हम इसको इसके ऊपर रख देंगे और ऐसे किनारों से अच्छे से दबाते हुए चिपका देंगे इसे ऐसे कुछ ज़्यादा हमें पानी वानी से नहीं चिपकाना है क्योंकि हमें इसको बाद में खोलना ही है तो देखिए यह एक स्टफ परांटा हमारा बनके तयार है एसे ही मैं दूसरा बेल के रख लेती हूँ आटे का थोड़ SAY पौशन लेके उसे के तरह एक रोटि बना लेएं पहले इसको साइड रख देंगे से में इस उसी साइज की हमें एक रोटी और बना लेनी है अब इसके उपर हम लगा देंगे अपनी स्टफिंग उसी तरह से जैसे हमने पहले बाले परांटे पे लगाई थी और दूसरी रोटी से इसको कवर कर देंगे जो रोटी हमने पहले बना के रखी है और ऐसे किनारों से इसको अच्छे से चिपकाते हुए यह हमारा दूसरा स् इसको नार्म होने के लिए एक तरफ घी लगा देंगे नॉर्मल जैसे परांठा सेकते हैं उसी तरह इसको सेक लेंगे गी या तेल आप कुछ भी लगा सकते हैं जो आपका मनों चारों तरफ लगाते हुए अच्छे से सेकेंगे इसको फ्लिप करके दूसरी तरफ भी लगा अब दोनो तरफ से इसको हलके हाथ से दबाते हुए सेक लेंगे और हमारा परांठा दोनो तरफ से अच्छे से सीख गया है अब आता है इसमें में काम यह हम क्या करेंगे इसको जो हमने दो रोटी बनाई थी उसको अलग-अलग कर लेंगे इस पैचुला के हल्प से और यह देखे हमारे दो पेपर पनीर परांठे बनके तयार है यह जो हम दो रोटी लगाते है वह अपने आप गी में सिखने के बद अलग-अलग हो जाती है लेकिन यह बहुत गरम होती है आप इसको ध्यान से करें और इसको ऐसे रोल कर लेंगे एक दम पतली लेयर निकल के आती ह है हमारी इसलिए इसका नाम हमने पनीर पेपर परांठा रखा है इसी तरह से हम अपना दूसरा परांठा भी सेक लेते हैं कि यह देखे हमारे पतले पतले पनीर परांठे बन गया है मैं दूसरा भी परांठा सेक लूँगे अपना कि इसको हाथ से थोड़ से दबा दें तॉंक के हल्प से आप इसकी लेयर निकालें तो si मैं एक दु बार परे पहले इसको इसाथ निकाल चुक्यू सी इसलिए मुझे पता था यह गरम होगा आप इसको बहुत ध्यान से करें जब मुंझे ऐसे करके लेर निकालते हैं तो यह बहुत गरम होता है आप इसको ध्यान से करें यह दोनों तरफ से हमारा परांठा सिख गया है अब इसकी यह लेयर निकाल लेंगे यह अपने आप परांठा जब आपका सिख जाएगा पूरा यह अपने आप एक लेयर अलग हो जाएगी क्योंकि हमने दो रोटी जोड के बनाई है तो पतला बनता है एकदम पेपर की तरह और स्टफिंग एकदम मूह में घुल जाने वाली होती है और यह खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी लगते हैं बिलकुल मोटे नहीं लगते हैं एकदम पेपर की तरह लगते हैं यह देखे मैंने इसको सर्व कर लिया है और आपको की मेरी पेपर पनीर परांथा की रहसे भी पसंद आई हो तो प्लीज मेरे चैनल को सबस्क्राइब करें मेरी वीडियो को लाइक और बेल बटन भी जरूर प्रेस कर दें आप से पर पनीर परांथों के पर जरूर ट्राइक करें यह बहुत टेस्टी लगता है वुपर से एकड नहीं से घ्लियू